नमस्क्राइब दोस्तों मैं डॉक्टर गुजडदकर आपका अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूं जैसे कि मैंने आपको एक पिछला वीडियो डाला था जो कि A लेटर के अलफाबेट से मदर टिंचर्स चुरू होती थी तो आज मेरा यह सेकंड वीडियो है जो कि B लेटर से शुरू होता है तो बी लेटर से जितने भी इसमें मदर टिंचर्स आती हैं उसके बारे में आपको मैं पूरी चानकारी दूंगे तो यह मेरा इंट्रस्टिंग सा वीडियो जरूर देखिएगा क्योंकि यह उन लोगों क तो इस जांकारी लेना चाहते हैं तो मैरा वीडियोडास तक जरूर देखिएगा और जदा से जादा लोगों को शेयर किशेएगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अध경 तो दोस्तों, अब आप जूर सकते हैं मेरे साथ एमेल से, मेरी इमेल आइडी है फुजातकर308-gmail.com याप मैसेज़ करके मेरे से वीडियो रिडिटर्ट कुछ भी पूछना चाते हैं, बैसिंग की जानकारी लेना चाते हैं यापि मैसेज़ मंगवाना भी चाते हैं तो वह भी आप मैसेज़ सकते हैं करें जाला के बुटवा का अपिए तो चाह रख सब्सक्राइब, चाहिए और एक चाहे दो पार ही कोई। छाहिए दो बारी है कि जो आपके प्रब्लम एक शीन UP प्रब्लम कि पोटन का अप्ल्राहिए और अपने दो बारी Is जो आपके प्राब्लम है वो दीरे दीरे ठीक हो जाएगी तो मेरी next medicine आती है Barbaris, Virgilis, Mudda Tinger कि kidney stone के लिए बहुत अच्छी और effective medicine है pain बहुत जादा हो रहा है stone को निकालने में help करती है kidney function अच्छी से work नहीं करती है urine में acid शुरू हो जाता है तो यह खिट्नी के फंक्शन को ठीक करती है तो उसके लिए बहुत अच्छी और फेक्टिव मैडिसिन है यूज कैसे करें पंदरा से बीस मुन दवा के लिएंगे और देजरे सिफ करके पीएंगे चाय के तरह आधे कप पानी में तो बहुत अच्छी मैडिसिन है इसके साथ मेने एक कॉंबिनेशन है इसके साथ यूज करें कैंटरिस 30 सारसरफ्रेला 30 और बर्वर्वर्वर्वलिस 30 अगर इन तीनों ही मैडिसिन को यूज करेंगे तो जल्दी ही आपकी जो स्टोन है वो निकल जाएगा जो कि अगर आप मि हमारे मुं में टॉंसिल हो जाते हैं वह रेड कलर के तो हम अगर इस दवा को पानी में इसकी 5-6 बून डाल की गरारा करेंगे तो टॉंसिल होने में हेल्पुल होता है जैसे कि अगर आप दांत में दर्ध है और दांतों में सिंस्टिविटी हो गई है सूजन हो गई है या दांतों में रेडनेस हो गई है तो उसके लिए भी बहुत अच्छी और ऐफेक्टिव मेडिसिन है तो आधे कप पानी में दस बून डाल के अगर अच्छे से पूरा गरारा करेंगे तो आपको जल्दी ही आराम मिल जाएगा इसके साथ अब यूस करेंगे प्लैंटिको मद अस्तमा के लिए बहुत अच्छी और एफेक्टिव मेडिसिन है लंक्स में कोई भी दिक्कत है लंक्स के लिए टॉनिक है ये मेडिसिन अगर आपको दिन में दो बारी आधे कप पानी में 10-15 मुंदार के यूज करेंगे तो आपकी दीरे-दीरे सांस लेने की जो प्रॉब अधिया मधल टींचर जो की बहुत बहुत थेज अगर हमे फेवर के लिए जेसी कि अधर हमें फ्यतुक्त बहुत बिए फेवर बहुत बार बारी आ रहा है और हमें छर्ब में पहले पानी बोमेटनाल थे बहुत प्रूर ही है वामेट दीरे-डिया उप अगर बहुत अच् इवर के लिए बहुत अच्छी है, अगर हमें फोड़े कुंसी हो जाते हैं, या सूजन हो जाती है, या फिर पिंपल्स की प्राब्लम हो जाती है, तो भी हमें उसमें यूज कर सकते हैं तो हमारी नेक्स्ट मेडिसीन आती है, बेलस पर मदा टिंचर जो की मसल पेंट के लिए अगर हमें चोट लग जाती है, या फिर हमें बहुत जादा पेंट होता है, जैसे कि अगर हवा भी चलती है, तो उससे भी हमें लिक्कत होती है, विंटर सीजन में बहुत जादा हो रहा है, तो थोड़ा सा हाथ मिलेके अच्छे से अप्लाई कर लिए तो भी आपको दे दे लिक मिलनाई का, तो यह कुछ मैडिसेंस थी, जो कि भी अल्फाबेट से स्टार्ट होती है, आशा करती हूँ आपको यह बहुत अच्छा टॉपिक लगा होगा, इंटरस्टिं किजिए मेरे चैनल को, मिनते हैं ऐसी अच्छा चीन पूमिटी वीडियो के सब दो, नमस्कार दोस्तों,